नमो नमः। ऑनलाइन Sanskrit Learning Center में आपका पुनः स्वागत करते हैं। आइए आज हम दसवीं कक्षा के नवम पाठ, जिसका नाम है सूक्तयः, इसके अभ्यास भाग को हम करने जा रहे हैं। इसका पहला अभ्यास है एक पदेन उत्तरम लिखत, अर्थात एक शब्द में आपको उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है, पिता पुत्राय बाल्ये किम यच्छति? बाल्यकाल में पिता अपने पुत्र को क्या देता है? देखिए पहला श्लोक है हमारा, पिता यच्छति पुत्राय बाल्ये विद्या धनम महत्। इससे हमें पता चलता है पिता पुत्र को विद्या धनम यच्छति, तो हम उत्तर लिखेंगे विद्या धनम। ख नंबर का प्रश्न है, विमूढ़धीः कीदृशीं वाचम परित्यजति? मूर्ख बुद्धि वाला कैसी वाणी को त्याग देता है? तीसरे श्लोक से पता चलता है धर्म प्रदाम वाचम त्यजति। देखो त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम इत्यादि श्लोक से पता चलता है और हम लिखेंगे धर्म प्रदाम वाचम। ग नंबर का प्रश्न है, अस्मिन् लोके के एव चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तिताः? इस संसार में कौन है जिनको हम आंखें अथवा दृष्टि संपन्न मानते हैं? श्लोक है चौथा, विद्वांस एव लोकेस्मिन्, यानी विद्वान ही इस संसार में दृष्टि संपन्न, विवेक संपन्न माने गए हैं। हम विद्वांसः ऐसा लिखेंगे। वहां पर विद्वांस में विसर्ग नहीं है क्योंकि वहां पर आगे स्वर आया है, इसलिए विसर्ग का लोप हुआ है। ये भी संधि है। जब हम अलग लिखेंगे तो वहां पर क्या करना होगा, विसर्ग को लगाना होगा। अब घ नंबर का देखिए, प्राणेभ्योपि कह रक्षणीयः? प्राण से भी बढ़कर किसकी रक्षा करनी चाहिए? आचार की रक्षा करनी चाहिए। हमेशा श्लोक में हमें प्राप्त होता है। देखिए आचारः प्रथमो धर्मः, इसलिए हम लिखेंगे आचारः। अब ङ नंबर में देखिए, आत्मनः श्रेयः इच्छन्नरः कीदृशं कर्म न कुर्यात्? अपना कल्याण चाहने वाले व्यक्ति कैसा कर्म न करें। देखो सातवां श्लोक है, इसमें लिखा हुआ है अंतिम लाइन में, न कुर्यात् अहितम कर्म, अहित कर्म नहीं करना चाहिए दूसरे के लिए, इसलिए हम लिखेंगे अहितम कर्म। अब अंतिम प्रश्न है, वाची किम भवेत? वाणी में क्या होना चाहिए? देखो वाणी में क्या होना चाहिए ऐसा हमने पढ़ा था, अवक्रता यथा चित्ते तथा वाचि भवेद यदि। तो अवक्रता, सरलता यदि वाणी में होती है तो अच्छा माना जाता है, इसलिए हम लिखेंगे वाची अवक्रता भवेत। अब हम दूसरे अभ्यास में चलते हैं। देखिए स्थूल पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत, ऐसा दूसरा अभ्यास है। देखो मैं ये 2020 के आधार पर cbse के द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम से बना रहा हूँ। हो सकता है आपके पास पुराने पुस्तक हों और पुराने पुस्तक में इस क्रम से प्रश्न न हो, लेकिन आपको अब आगे आने वाले सिलेबस ऐसा ही होने के कारण इसी आधार पर, इसी प्रश्नों के आधार पर आपको परीक्षा देनी होगी, इसलिए आप इसी को उतारें और पुराने वाले के साथ आप कंफ्यूज ना हो। मोटे अक्षर को लेकर आपको यहाँ पर प्रश्न बनाना है। उत्तर आपको यहाँ पर है ही। आप देखिए क नंबर का यहाँ पर उदाहरण भी दिया गया है, उसको आप स्वयं देख लीजिएगा। मैं क नंबर का देखता हूँ। संसारे विद्वांसः इत्यादि में विद्वांसः स्थूल पद है, मोटे अक्षरों में लिखा गया है। तो हमें विद्वांस शब्द को ही देखना है। विद्वांस शब्द पुंलिंग में है, इसलिए किम शब्द का बहुवचन में प्रथमा विभक्ति में के लगाएंगे। संसारे के ज्ञान चक्षुभिः नेत्रवन्तः कथ्यन्ते, ऐसा बनाएंगे तो आपका प्रश्न बन जाएगा। ख नंबर में देखिए सुताय, इसमें स्थूल पद है यानी बोल्ड किया गया है। तो सुताय सुत शब्द से चतुर्थी विभक्ति में सुताय बनता है। हम किम शब्द के चतुर्थी विभक्ति में कस्मै बनता है, इसको जोड़ेंगे। जनकेन कस्मै शैशवे विद्याधनम दीयते। ग नंबर में तत्वार्थस्य को बोल्ड किया गया है, हम इसी को उठाएंगे और इसी के आधार पर बनाएंगे। यानी तत्वार्थ शब्द है अकारांत नपुंसकलिंग, तो किम शब्द के षष्ठी विभक्ति एक वचन का रूप लगाएंगे कस्य, और जोड़ेंगे और प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएंगे तो इस प्रकार से प्रश्न बन जाएगा। घ नंबर में लोके इस शब्द को स्थूल किया गया है, मोटा बनाया गया है। तो लोके क्या है? लोक शब्द से सप्तमी विभक्ति में लोके बनता है। तो हम क्या करेंगे? कुत्र लगाएंगे, क्योंकि कुत्र ये एक अव्यय है जो कहाँ पर ऐसा अर्थ सप्तमी विभक्ति का अर्थ सरलता से देता है, इसलिए धैर्यवान कुत्र परिभवम न प्राप्नोति, ऐसा प्रश्न हमारा बन जाएगा। अब अंतिम है परेशाम, इसमें बोल्ड किया गया है, इसको देखेंगे। पर ऐसा सर्वनाम शब्द है। षष्ठी विभक्ति में किम शब्द का हम बहुवचन का रूप प्रयोग करेंगे केशाम। आत्मकल्याणम इच्छन्नरः केशाम अनिष्टम न कुर्यात्, ऐसे प्रश्न भी बन जाएगा। ऐसे आपका दूसरा अभ्यास पूर्ण हो गया। आइए तीसरे अभ्यास में प्रवेश करते हैं। पाठाच्चित्वा अधोलिखितानां श्लोकानाम अन्वयम उचित पदक्रमेण पूरयत। पाठ से चुनकर आपको यहाँ पर अन्वय को पूरा करना है। ये पेपर में जरूर आता है, cbse बोर्ड के पेपर में दो दो नंबर के दो अन्वय करने के लिए आएंगे आपको, इसको विशेष ध्यान रखिएगा। श्लोक है पिता यच्छति इत्यादि पहला श्लोक है क नंबर में। तो हम पहले श्लोक में पहले लाइन के कौन कौन से शब्द आए हुए हैं उसको देखते हैं। पिता खाली स्थान बाल्ये महत विद्याधनम यच्छति, यहाँ तक एक लाइन है। कौन सा शब्द छूटा हुआ है ये देखते हैं। पुत्राय छूटा हुआ है तो हम पुत्राय लाकर जोड़ देंगे। ये आपका खाली स्थान भर गया। अब दूसरे लाइन का देखते हैं। अस्य पिता किम तपः तेपे इत्युक्ति, यहाँ पर तत्कृतज्ञता छूटा हुआ है, तो हम इसको लिखेंगे। अब ये पूरा हो गया। ऐसे ही जो छूटा हुआ शब्द है उसको जोड़ते हुए अन्वय को करना है। बिल्कुल ऐसा ही आपको पेपर में भी दिया जाएगा। ऊपर श्लोक होगा, नीचे अन्वय करने के लिए खाली स्थान को भरने के लिए रख दिया गया होगा। ख नंबर में देखिए, ये श्लोक है पांचवा, इसको देखते हैं। ये न खाली स्थान यत् प्रोक्तम तस्य तत्वार्थ निर्णयः। तो यहाँ पर के नापि शब्द छूटा हुआ है, इसको जोड़ेंगे। अब दूसरे लाइन में ये न कर्तुम खाली स्थान भवेत सह इति खाली स्थान, तो हम क्या करेंगे, शक्यो शब्द है उसको लाकर रखेंगे। शक्यो को ओकार के साथ भी रख सकते हैं, लेकिन संधि को हटाकर शक्य करके भी रख सकते हैं आप। उसके बाद भवेत स विवेक, यहाँ पर विवेक ऐसा शब्द आएगा। उसके बाद इति, उसके बाद ईरितः जो शब्द है उसको हम अंत में रखेंगे, पूर्ण हो गया। अब ग नंबर में देखिए, ये है सातवां श्लोक। यह आत्मनः श्रेयः सुखानि च, ऐसा पहले लाइन में है, सब कुछ आ गया है, लेकिन प्रभूतानि आया नहीं है, तो हम प्रभूतानि यहाँ पर जोड़ देंगे। उसके बाद सह परेभ्य अहितम होना चाहिए था, स यहाँ पर प्रिंट मिस्टेक होने के कारण छूटा हुआ है, इसको आप जोड़िए। और परेभ्य अहितम, उसके बाद खाली स्थान में कर्म लिखना होगा क्योंकि कर्म यहाँ पर आएगा। कदापि च न कुर्यात्, कुर्यात् ये क्रियापद है, क्रियापद अंत में आता है, ये ध्यान रखिएगा। क्रियापद प्राय अन्वय करने पर अंत में ही आता है, ठीक है। इस प्रकार से अन्वय हो जाएगा। अन्वय करने के बाद आप चतुर्थ अभ्यास में प्रवेश करें। यहाँ पर है अधोलिखितम उदाहरण द्वयं पठित्वा अन्येषां प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। नीचे लिखे हुए दोनों उदाहरण को पढ़कर और प्रश्नों के उत्तर आपको लिखना है। देखिए यहाँ पर एक श्लोक संख्या लिखा गया है, तीसरा श्लोक संख्या। इस श्लोक के आधार पर एक प्रश्न देकर उसका उत्तर दिया गया है। उदाहरण आपको उसी उदाहरण के आधार पर उसी श्लोक से उत्तर देना है। देखिए क में लिखा हुआ है धर्म प्रदाम वाचम कह त्यजति। धर्म देने वाले यानी सबके साथ आनंद देने वाले मीठी मीठी वाणी को कौन त्यागता है। हमें श्लोक को देखने से पता चलता है अपक्वम विमूढ़धीः, ऐसा अंतिम में विमूढ़धी अर्थात मूर्ख बुद्धि वाला इस वाणी को त्यागता है। उसके बाद ख को देखिए, मूढ़ पुरुषः काम वाणीम वदति। मूर्ख व्यक्ति कैसी वाणी को बोलता है। परुषाम, ये भी हमें इसी श्लोक में मिलेगा। देखिए त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम परुषाम योभ्युदीरयेत्, अर्थात वो कठोर कड़वी वाणी को बोलता है। ग नंबर में देखिए मंदमति ही कीदृशम फलम खादति।
जो मंद बुद्धि वाला है, मूर्ख बुद्धि वाला व्यक्ति है, वो कैसे फल को खाता है? इसी श्लोक में देखिए, भुंगते पक्वम विमूढ़धि है ना, तो अपक्वम करना है आपको, क्योंकि वहां पर भुंगते पक्वम इसमें एकार के बाद आगे अ आने के कारण पूर्व रूप संधि हो गई है। अब श्लोक संख्या सात के आधार पर है, उसको देखते हैं। सातवां श्लोक ये है, इसमें पहला प्रश्न है, कियंती सुखानि इच्छति, कितना सुख चाहता है? प्रभूतानि सुखानि, बहुत सारा सुख, तो हम क्या लिखेंगे? प्रभूतानि। सह कदापि किम न कुर्यात्, वह व्यक्ति जीवन में कभी भी क्या न करें? अहितम, दूसरे का अहित न करें। न कुर्याद अहितम कर्म, इससे पता चलता है। अब ग में देखिए क्या लिखा है, सह केभ्य अहितम न कुर्यात्, वह किसका अहित न करे। देखिए परेभ्य कदापि च इत्यादि से हमको पता चलता है दूसरों का अहित न करें, आपको परेभ्य लिखना है। इस प्रकार से ये अभ्यास पूर्ण हो गया। अब हम पांचवां अभ्यास करते हैं। मंजूषायाः तद्भावात्मक सूक्तिः विचित्य अधोलिखित कथनानां समक्षम लिखत। देखो, आपको प्रश्न में एक सूक्ति दी गई है, उस सूक्ति से जो अर्थ निकलता है वैसा ही अर्थ निकलने वाले दो और सूक्तियां इस मंजूषा में रखे गए हैं, आपको वहां से ढूंढकर यहाँ पर रखना है। जैसे क नंबर का देखिए, विद्याधनम महत, विद्याधन सबसे बड़ा धन है, ऐसा इस पहले सूक्ति का अर्थ मालूम होता है। इसी प्रकार से विद्या को श्रेष्ठ बताने वाले दो सूक्तियां हम यहाँ पर देखते हैं। एक है विद्याधनम सर्वधन प्रधानम, विद्याधन सभी धनों में प्रधान धन है, ये हमारे लिए स्वीकार योग्य है, इसलिए हम यहाँ पर इस सूक्ति को लिखेंगे। दूसरा है विद्याधनम श्रेष्ठम तन्मूलम इतरत धनम, विद्याधन श्रेष्ठ धन है, विद्याधन के ही मूल से और धन प्राप्त होते हैं, इस सूक्ति का अर्थ यह है, तो हम इसको भी लिखेंगे। उसके बाद ख में देखिए, आचारः प्रथमो धर्मः, आचार हमारा प्रथम धर्म है, व्यवहार हमारा सबसे पहला धर्म है। तो इससे मिलते हुए अन्य सूक्ति देखिए मंजूषा में, आचारेण तु संयुक्तः संपूर्ण फलभाग भवेत, आचार से संयुक्त व्यक्ति संपूर्ण फल को प्राप्त करने वाला, संपूर्ण फल का भागी होता है। तो हम इसको जोड़ेंगे यहाँ पर। दूसरा सूक्ति ढूंढते हैं, आचार प्रभवो धर्मः संतश्चाचार लक्षणाः, ये उसके बाद की अगली सूक्ति है, इसको भी हम जोड़ेंगे। इसका अर्थ होता है आचार का स्वामी धर्म है, संत आचार के साक्षात स्वरूप होते हैं अथवा संत में आचार के लक्षण प्राप्त होते हैं। अब हम ग का देखते हैं, चित्ते वाची च अवक्रता एव समत्वम, चित्त में वाणी में जिसकी सरलता हो वही समत्व है, वही समानता है। अब इससे मिलते जुलते बचे हुए दो हैं, उनको हम रखेंगे। इस प्रकार से पांचवां अभ्यास पूर्ण होता है। छठा अभ्यास देखिए, अधोलिखितानां शब्दानां पुरतः उचितं विलोम शब्दं कोष्टकात् चित्वा लिखत। नीचे लिखे हुए शब्दों के आगे उचित विलोम शब्द निकाल कर लिखना है। पक्वः, इसका हो जाएगा अपक्व। विमूढ़धीः, इसका सुधी हो जाएगा। कातरः अकातरः हो जाएगा। कृतज्ञता कृतघ्नता, आलस्यम उद्योगः, परुषा कोमला। इसी छठे अभ्यास के आ नंबर का अभ्यास है। देखिए, अधोलिखितानां शब्दानां त्रयः समानार्थकाः शब्दाः मंजुषायाः चित्वा लिख्यन्ताम्। नीचे लिखे हुए शब्दों के तीन तीन समानार्थक शब्द आपको इस मंजूषा से ढूंढकर लिखना है। देखिए, प्रभूतम, प्रभूतम का मतलब बहुत सारा होता है। इसका एक बहु, देखिए, उसके बाद भूरी लिखा हुआ है, इसको लिखेंगे। उसके बाद विपुलम लिखा हुआ है, इसको भी लिखेंगे। श्रेयः, ख नंबर में श्रेय है, इसका अर्थ होता है कल्याण। श्रेय का अर्थ देने वाला शुभम यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको लिखिए। उसके बाद शिवम भी लिखा हुआ है, शिवम का अर्थ भी कल्याण है, इसको लिखें। उसके बाद कल्याणम ही है, देखिए कल्याणम को भी लिख दिया। इस प्रकार से ये ख नंबर का हो गया। ग नंबर का चित्तम, चित्तम का मतलब मन होता है। तो देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, मंजूषा में मनः है, इसको लिख दिया। चेतः है, इसको भी लिखा। मानसम, मानसम को भी लिख दिया, मानसम का भी मन ही अर्थ होता है। अब सभा, सभा को देखते हैं। संसद, इसका एक पर्यायवाची शब्द है। परिषद, यह भी इसका पर्यायवाची है और साथ में सभा भी लिखा हुआ है, इसको भी जोड़ देंगे। नौ नंबर में चक्षुष, चक्षुष का मतलब आंख होता है, इसका पर्यायवाची शब्द लोचनम है, इसको लिखें। नेत्रम भी यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको लिखें। नयनम यह भी है, इसको भी जोड़ देंगे। इस प्रकार से अब हम च नंबर को देखते हैं। यहाँ पर मुखम है, इसका पर्यायवाची शब्द आननम है, उसको लिखें। वदनम लिखा हुआ है यहाँ पर, इसको लिखें। और शेष वक्त्रम। इस प्रकार से इसका भी अब यह अभ्यास पूर्ण हो गया। सातवें अभ्यास को देखते हैं। देखो अधस्ताद नीचे हम समास के विग्रहों को दे रहे हैं। आप क्या करें, उसके समस्त पद को पाठ के आधार पर लिखें, ऐसा लिखा हुआ है। देखिए तत्वार्थस्य निर्णयः, हमने पाठ में पढ़ा है तत्वार्थ निर्णय, ये समस्त पद है, इसको विग्रह करके यहाँ समझाया गया है आपको। ये षष्ठी तत्पुरुष समास है। वाची पटु, वाणी में पटु, ये वाक पटु ऐसा शब्द बनता है और ये सप्तमी तत्पुरुष है। धर्म प्रददाति इति ताम धर्म प्रदाम, ये उपपद तत्पुरुष है। अब उसके बाद न कातरः अकातरः, ये नया तत्पुरुष है। न हितम अहितम, ये भी नया तत्पुरुष है। महान आत्मा ऐसा महात्मनाम, ये बहुव्रीहि समास है। विमूढ़ा धी यस्य सह विमूढ़धीः, ये बहुव्रीहि समास है। इस प्रकार से आपके समस्त अभ्यास यहाँ पर पूर्ण हो जाते हैं। इसी के साथ इस पाठ से विदा लेते हैं। अब हम अगले पाठ में पुनः आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। नमो नमः, पुनर्मिलामः। धन्यवादः।